कल ओपोजिशन के जो फ्लॉर लीडर्स हैं सब की मीटिंग हुई और युनैनिमस था कि आज हमें नीट का जो इशू है उस पे डिसकाशन चाहिए हिंदुस्तान के स्टूडन से मैं कहना चाहता हूँ ये आपका इशू है और हम सब को लगता है इंडिया गटबंदन को लगता है कि आज सबसे जरूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविशे हो तो हमें लगा कि यहाँ पे पार्लिमंट हाउस में नीट पे ड अच्छी तरह प्यार से डिसकर्शन होना चाहिए रिस्पेक्फुली डिसकर्शन होना चाहिए हम रिस्पेक्फुली करेंगे आप भी डिसकर्शन में जॉइन कीजे आप भी भाग लीजे और रिस्पेक्फुली क्योंकि यह युवाओं का मामला है तो हम चाहते हैं युव पताना चाहिए आज और स्टूडन के स्टूडन से मैं कहना चाहता हूं यह आपका इश्यू है, और हम सब को लगता है इंडिया गटबंदन को लगता है कि आज सबसे जरूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविश्य हो तो हमें लगा कि यहां पे पार्लमेंट हाउस में नीट पे डिसकॉशन हो और उसके बाद प्रेजिडेंट्स अड्रेस हो पाए और मैं रिक्वे करेंगे आप भी डिसकॉशन में जॉइन कीजिए आप भी भाग लीजिए और रिस्पेक्टफुली क्योंकि यह युवाओं का मामला है तो हम चाहते हैं युवाओं को मैसेज मिले घबराए हुए हैं उनको यह नहीं मालूम कि क्या होने वाला है नीट में तो पार्लमेंट से मैसेज जाना चाहिए उनको भरोसा मिलना चाहिए कि हिंदुस्तान की सरकार और हिंदुस्तान का ओपोजिशन एक साथ मिलकर स्टूडेंट्स की बात कर रहा है तो यह यह आपको बताना चाहा है